हेलो दोस्तों वेलकम है आपका आमारे यूट्यूब चैनल में पैंसनर्स फैमली पैंसनर्स करमचारियों के लिए मैं आज की दिन बर की बहुत ही लेटेस्ट अपडेट्स लेकर आया हूँ जैसे कि आप सामने देख पा रहा है और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल क अफिस मेमोरेंडम लेकर आते हैं जिसे हम समझाय जाते हैं हमारे चैनल पर साथी साथ पैंसनर्स की जो प्रॉलम्स होती है शायब उनकी पैंसनर्स से लेटेट हो उनके वेरियर से लेटेट हो या अधर बैनिफिट्स से लेटेट हो वो सब समझाय जाते हैं साथी साथ उन बस करना इतना है फ्री में सबसक्राइब करना चैनल को ब्लैक बटन के सबसक्राइब को प्रेस करके साथ आपके साथ आपके पास मारी वीडियो के लेटest जो अबडेट से जो निटेस्ट इन फोरमिसंस आ पहुचें उसके लिए आपको बैल आइकन को यानि घंटे के निसान को जरूर प्रेस करना है तभी आपके पास वीडियो की लेटस नोटिफिकेशन आप पाती है और आप वीडियो को इसी तरीके से आगे भी वाच कर पाते हैं पहले जो बड़ी खबर आ रही है वो बता दू किसके बेसिस पर वो काम करेगा वो भी वीडियो में बताऊंगा लेटस जो बड़ी अपडेट आई है वो आपको और भी कई सारे अपडेट है आप सामने स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं हम सारी चीजों का डिटेल में बात करेंगे और लास्ट जो आ रही है आठवे ला जलकर आएगा उटपुट वो सारा इस वीडियो में हम चर्शा करेंगे और सारा इस वीडियो में जाने की पूरी कोसिस करेंगे इसलिए बने रही है हमारे चनल पर सबसे पहले बात कर लेते हैं डीयो डीयार की मर्जिंग की यसा कि आप सभी को पता है पिछले कुछ दिनो और मैं एक चीरो बता दूँ कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो इस बार का महेंगाई बता और महेंगाई राहत है वो इस बार बहुत जल्दी अनॉंसमेंट देखने को मिलेगी और वैसा ही ठीक वैसा ही हुआ और आप सभी को पहले ही जो है काफी देन पहले ही इसकी announcement देखने को मिली, finally खेरम बात करते हैं, DAODR के मर्ज की आप सभी को पता है, कि पांचवे बेता नायोग में, या जो पैंसनल्स फिप्त पे कमिशन में रिटार्मेंट हुए थे, उनको पता भी होगा, कि फिप्त के पे कमिशन के recommendations के हिसाब से, DAODR को मर्जिंग किया गया था, फिर इसके बाद में 6Pay कमिशन में इसको मर्जिंग नहीं दी गए थी, और बात करते हैं, 7Pay कमिशन की फिलहाल जो चल रहा है, तो 7Pay कमिशन में में इसमें मर्जिंग की बात नहीं है, जो लोग ये कह रहे हैं, कि जब 50% DAODR हो जाएगा, तो वो 0 से स्टार्ट हो जाएगा, या फिर 100 हो जाएगा, उसके बात 0 से स्टार्ट हो जाएगा, तो ऐसा बिलकुल नहीं है, यह सारी चीजे बिलकुल सेपरेट से हैं, DAODR आपका मर्ज नहीं होगा, आप सपोस करिए, बहुत सारे अभी आप देखेंगे पे कमिशन से हो सारे थे जिनमें 100 के ऊपर भी DA और DR निकल गया है सपोज अभी 6 पे कमिशन में अगर सपोज करते हैं कि 100 से ऊपर पे कमिशन 100 से ऊपर जो है DA-DR चल ला है उसमें कोई भी मर्जिंग जैसी सुविधा अभी 7 पे कमिशन में नहीं गई है लेकिन हाँ अलग इसमें आगे जाके कुछ रिक्मेंटेशन होते हैं कुछ चेंजेस होते हैं तो उसमें कहा नहीं जा सकता और अगर ऐसा होता है तो मर्जिंग करने से पैंसरम को बहुत ज़्यादा हो सकता है करमचारेओं को भी इसका फाइदा मोंसे क्योंकि इसके बाद उनकी बास पहारब उनकी पैंसर स्टीदा प्रवाइड नहीं करें बात करते दूसری जो पैंसर penguin में लेकर एक इक प्रोइड फोर्मूला है मैंने पिछले कुछ दिनों इसकी बात की थी और Automatic Pay Revision की भी बात की थी तो Pensioners कमेंट कर रहे थे कि इन में से कौन सा बेस्ट है मैंनों इसके पूछा था तो उन्होंने पूछाता है कि सर एक्रोइट फोर्मुला क्या है यह हमें जानना है तो एक्रोइट फोर्मुला है थोड़ा सा मैं बता दू कि क्या हो सकता है एक्रोइट फोर्मुला वह हम लेकर आए पूरा अप देख सकते है सामनी स्कीन पर भी कि केंदी कर्मचारियों की और पैंसनास की पैंसन में जाफे को लेकरकरby dawn, आजकल और वह एक्रोइट फोर्मुous फोर्मुला है इससे फोर्मुले से कर्मचारियों की शहलियों की बेसिक प्रेंशन में महेंगाई, cost of living और कर्मचारी की पर्फॉरमस से जोड़ा जाएगा इन सब चीजों के आखलन के बाद ही सेली में यह जाफा होगा इससे सभी वर के कर्मचारी को फायदा होगा अना कि अभी यह सिर्फ सुझाव है इस पर विचार किया जा रहा है अभी तक किस फार्मूलों को फाइनल नहीं किया गया है इसके लावा इसमें दो तिन चीजे और की गई है तो क्या है वो दो तिन चीजे जिन पर विचार हो सकता है आप देख सकते सामने स्क्रीन पर साथवे वेता नायोग यानि सेवन सीपीसी की सेपारी से 2016 में लागू की गई थी उस केंडी करमचारियों की सहलई और पयंसन की बेक पयेसिक पयंसन हर साल दै हो सकती है । यह भी देख सकते है कि क्या है एकड़ेट फॉर्मॉल lt सूत्रों की माने तो सरकार कें सरकार की कर्मचारियों और पैंसन भोगियों की वेतन, पैंसन, बत्ते और पैंसन को रिवाइस करने के लिए आठ पैंसन आयूग यानि एक पे कमीशन से अलग कुछ और सो सकती है केंदी कर्मचारियों की पैंसनर्स की सहली बत्ते और पैंसन की सभीषा के लिए वेतनायों की गठन की जरुवत नहीं होगी सुतों की माने तो केंदी कर्मचारियों की परफॉमेंस ताह करेगी कि उनका कितना इंक्रिमेंट होना है और कब होना है इसके लिए उन्हें पूरे बेसिस होगी और आठवे बेता नायोग में यह सारी चीजे जो है आगे देखने को मिल सकती है लेकिन यह भी सब जितने भी मीडिया है चाहिए यूट्यूब चैनल से इन सब पर सिर्फ आंकलन लगा जा रहा है यह बोल सकते हैं गैसिस किये जा रहे हैं लेकिन एक्जेक्ट क यह भी बड़ी खबर निकल कर आ रहा है इसे में निकले कर आई हूँ किन सरकाते कर्मचारियों और पैंसनों के मैंगाई बत्ते और मैंगाई राहत में चार प्रिजदी के बडूत्री कर दी है अब डीए डीयार की पचास प्रिजदी पर पहुंच गे यह निया में के पतर्मान और भत्तों में बदला होता है जो कि मैंने अपने प्रिवेस वीडियों में भी बता दिया था अब बड़ी खबर निकल कर यह आ रही है कि कर्मचारियों को अब आठवे बेता नायुक के गठन का इंतियार है यह यह घंतियों कि अब भी यह सरकार कर नहीं कर रहे हैं संचत के पिछले सत्त के दौरां ने आठवे बेता नायुक के गठन को लेकर दो तूक जवाब दे दी था 6 फ्रवरी को सराच्च साव में संसद ने आठ वेता नायोग के गठन को लेकर सवाल पूछा था वित्र मिम्राज मंत्री मिस्टर पंका चोधी ने इस सवाल के जवाब में कहा सरकार के पास इस प्रकार का अभी कोई भी पैस्ताव विचारा दी नहीं है जैसे मैंने बैताया भी अलाकि उन्होंने वेता नायोग के गठन को लेकर पांची बड़ी अवस्ता और तीस वर्षे महंगाई का सामना यह तर्क भी दिया कि इसलिए आठ वेतान आयोग के गठन कोई प्रस्ताव वैचारा दी नहीं है यदि इससे संबंदित विवरा क्या है तो यह सारी चीजे उसमें पूछे गए ते और इसमें जवाब में बोला गया था मिश्टा पंकर चोतिनी जवाब में बोला था कि सातु बेतर नायोग के आधार पर बेतर बत्तों में संसवादन को अनुमोदन देते समय केंदी मंति मंदलने इस मामले पर भी कोई विचार नहीं किया है और आगे का आगे सरकार के पास प्रकार का कोई भी प्रस्ताव नही करें तो स्टाप साइट की दाश्ति परिस्त जेसियम और अखिल भारती रक्षा कर्मचारी महासंग के माहसाचिव स्री कुमार के कर्मचारियों के दिये का आगड़ा 50% हो चुका है अखियन सरकार के समख्ष दमगार समख्ष आठोबेता नायोग के गठन का पैस्ताव कर्मचारी संगठनों ने के इन सरकार दोरा आठो बेतानायोग को गठितना करने को लेकर अथन्त दुगार दुरबागिपूर बताया है भरत पैस्ताव समाज ने भी आठोबेतानायोग की गठन की मांग उठाई है तो आप देख सकते हैं कि अलालग पैस्ताव और यूनि अदिकना हुआ